इस Video में हम देखने वाले हैं जो हमारी transmission लाइनें होती हैं उनमें अलग अलग कैपेसिटी के हिसाब से कौन सा conductor इस्तेमाल किया जाता है। इस तरह के जो सवाल हैं वो ज़्यादातर कंपनियों में जॉब के लिए इंटरव्यू के समय पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि 11 केवी, 33 केवी, 66 केवी या फिर 220 या 440 केवी की जो हमारी transmission लाइनें होती हैं उनमें कौन सा conductor इस्तेमाल किया जाता है। तो transmission line में जो conductor इस्तेमाल किया जाता है और जो conductor यूज किया जाता है उसकी जो करंट की रेटिंग होती है वो क्या होती है, इन जैसे सवालों के जवाब जानने के लिए हमारे इस Video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। तो बात की जाए कि कौन सी transmission line में कौन सा conductor इस्तेमाल किया जाएगा या फिर लगाया जाएगा, ये बहुत सारे अलग अलग फैक्टर के ऊपर डिपेंड होता है। लेकिन आज इस Video में हम नॉर्मली जो हमें लाइनें दिखती हैं अपने आसपास उनमें कौन सा conductor किस रेटिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में समझाने वाले हैं, ताकि आप बिना किसी कंफ्यूजन के आसानी से समझ सकें कि किस transmission line में कौन सा conductor इस्तेमाल किया जाता है और उसको आसानी से याद रख सकें। सबसे पहले बात करते हैं हम ग्यारह केवी लाइन के बारे में। जो हमारी ग्यारह केवी की transmission लाइनें होती हैं उनमें हमें ACSR RABBIT conductor का इस्तेमाल करते हैं। अब जो ये ACSR RABBIT conductor हम ग्यारह केवी की लाइन में इस्तेमाल करते हैं, इसको सात अलग अलग तारों यानी स्ट्रैंड से मिला के बनाया जाता है। इन सात में से छह तार यानी स्ट्रैंड हमारे एल्यूमिनियम के होते हैं, जिनका डाया लगभग जिनका हर एक का डाया 3.3 mm होता है। और जो सातवां तार होता है वो गैल्वेनाइज्ड स्टील का तार इस्तेमाल किया जाता है, जो कि हमारे इस transmission वायर की मजबूती के लिए लगाया जाता है, या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि हमारी जो transmission वायर है उसकी सेफ्टी के लिए इस तार को लगाया जाता है। अब ये जो गैल्वेनाइज्ड आयरन की तार हम इस conductor के बीच में लगाते हैं, इसका जो डाया है वो भी 3.35 mm का होता है। इस RABBIT conductor का जो टोटल एरिया होता है वो 50 mm का होता है और इसका ओवरऑल डायामीटर 10 mm होता है। इसकी करंट रेटिंग की बात की जाए तो पैंसठ डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पे ये लगभग एक सौ सत्तावन एम्पियर के करंट को फ्लो कर सकता है। ACSR RABBIT conductor की जो ब्रेकिंग कैपेसिटी है उसकी बात की जाए, यानी जो इसका ब्रेकिंग लोड होता है, यानी कितना लोड हमारे इस conductor के ऊपर पड़ने से ये conductor टूट जाएगा, वो जो कैपेसिटी होती है वो इसकी 18 के एन यानी 18 किलो न्यूटन होती है। हमारी जो 11 केवी की लाइन होती है उनमें ज्यादातर आपको RABBIT conductor देखने को ही मिलता है। अब देखते हैं 33 केवी की लाइन को। 33 केवी की जो लाइन होती है उसमें जो conductor इस्तेमाल किया जाता है वो हमारा ACSR DOG conductor होता है। 33 केवी की लाइन के अलावा इस DOG conductor को हम कभी-कभी 11 केवी की लाइन में भी उपयोग करते हैं। हमारे इस ACSR DOG conductor के अंदर एल्यूमिनियम के 6 स्ट्रैंड होते हैं, यानी 6 तार लगाए जाते हैं, जिनका जो डाया होता है हर एक का वो 4.72 mm होता है। और इन एल्यूमिनियम के तारों को मजबूती देने के लिए इनके बीच में एक गैल्वेनाइज्ड स्टील की तार भी लगाई जाती है। इन तारों की संख्या 7 होती है, जिनमें से सभी का जो डाया है वो 1.57 mm का होता है। इस DOG conductor का जो टोटल एरिया होता है वो 100 स्क्वायर mm होता है और इसका जो ओवरऑल डायामीटर होता है वो 14.15 mm का होता है। ACSR DOG conductor लगभग पैंसठ डिग्री सेल्सियस पे दो सौ उनतालीस।
एम्पियर करंट कैरी कर सकता है। इसकी जो ब्रेकिंग कैपेसिटी यानी ब्रेकिंग लोड होता है वो लगभग 32 किलो न्यूटन के आसपास होता है, यानी अगर 32 किलो न्यूटन से ज्यादा का लोड इस पे डाला जाएगा तो ये हमारा conductor जो है वो टूट जाएगा। अब देखते हैं छियासठ केवी की लाइन को। छियासठ केवी की जो transmission line होती है देखने में वैसे तो बहुत ही कम मिलती है। छियासठ केवी की लाइन का ज्यादातर उपयोग किसी स्पेशल इंडस्ट्री में ही किया जाता है, इसीलिए ये बहुत कम देखने को मिलती हैं। छियासठ केवी की जो लाइन होती है उसमें ACSR वोल्फ या पैंथर conductor का इस्तेमाल किया जाता है। वोल्फ conductor की बात की जाए तो इसमें टोटल 37 स्ट्रैंड होते हैं, जिनमें 7 स्ट्रैंड स्टील की होती हैं और 30 स्ट्रैंड एल्यूमिनियम की लगाई जाती हैं। अब जो ये एल्यूमिनियम की 30 स्ट्रैंड लगाई जाती हैं, इनमें से जो हर एक का डाया होता है वो 2.59 mm होता है और गैल्वेनाइज्ड स्टील की जो स्ट्रैंड लगाई जाती हैं उनका डायामीटर भी हर एक का 2.59 होता है। इस conductor के ओवरऑल तो ये लगभग 18.13 mm का होता है और इसकी जो ब्रेकिंग कैपेसिटी है वो लगभग सड़सठ किलो न्यूटन होती है। और इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो पैंसठ डिग्री सेल्सियस पे ये लगभग दो सौ उनतीस एम्पियर को कैरी कर सकता है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आप इलेक्ट्रिकल की फील्ड से जुड़े हैं और आप हाउस वायरिंग या फिर मोटर स्टार्टर के जो अलग अलग टाइप हैं उनके बारे में सीखना चाहते हैं, उनका काम कैसे किया जाता है, कैसे उनके कनेक्शन किए जाते हैं अलग अलग प्रकार से, ये सब जानने के लिए हमने आप सभी के लिए हमारी ई बुक्स बनाई है। एक हमारी ई बुक हाउस वायरिंग की है और एक ई बुक हमारी मोटर स्टार्टर की है। तो हाउस वायरिंग और मोटर स्टार्टर की ज्यादा जानकारी लेने के लिए आप हमारी ये ई बुक खरीद सकते हैं। आपको बहुत ही कम कीमत में हमारी ये ई बुक मिल जाएंगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब देखते हैं 132 केवी transmission line को। 132 केवी की जो transmission line है उसमें ACSR पैंथर conductor का उपयोग किया जाता है। इस conductor के बाहर की तरफ एल्यूमिनियम के तार यानी स्ट्रैंड लगे होते हैं, उनकी संख्या 30 होती है और इनका जो हर एक का डायामीटर होता है वो 3 mm का होता है। इसका ओवरऑल डायामीटर 21 mm का होता है, जबकि इसको मजबूती देने के लिए इसके अंदर जो स्टील की स्ट्रैंड इस्तेमाल की जाती हैं उनमें भी हर एक का जो डायामीटर होता है वो 3 mm का होता है। पैंथर conductor का जो ओवरऑल एरिया है वो 200 स्क्वायर mm का होता है और पैंथर conductor की जो करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है वो पैंसठ डिग्री सेल्सियस पे लगभग एम्पियर की होती है और हमारे इस पैंथर conductor का जो ब्रेकिंग लोड कैपेसिटी है वो 89 किलो न्यूटन होती है। अब देखते हैं 220 केवी transmission line को। 220 केवी की जो transmission line होती है उसमें हमारा ACSR जेब्रा conductor उपयोग में लाया जाता है। इसका टोटल एरिया जो है वो लगभग 420 mm का होता है। जेब्रा conductor में टोटल इकसठ स्ट्रैंड यानी तार होते हैं, जिनमें से चौवन एल्यूमिनियम के और सात गैल्वेनाइज्ड स्टील के होते हैं। इनमें से हर एक तार यानी स्ट्रैंड का जो डाया है वो 3.18 mm होता है। चाहे वो हमारी एल्यूमिनियम वाली स्ट्रैंड हो, चाहे फिर वो हमारी गैल्वेनाइज्ड स्टील वाली स्ट्रैंड हो, सभी का जो डाया है वो 3.18 mm होता है। अगर जेब्रा conductor की करंट कैरी की बात की जाए तो ये लगभग पैंसठ डिग्री सेल्सियस पे 590 एम्पियर तक करंट कैरी कर सकता है और जेब्रा conductor की जो ब्रेकिंग लोड कैपेसिटी होती है वो एक 130 किलो न्यूटन की होती है। अब देखते हैं 400 केवी transmission line को। 400 केवी transmission line में हमारा ACSR twin मूस conductor इस्तेमाल किया जाता है, जिसका टोटल एरिया 520 mm का होता है और इसमें टोटल जो स्ट्रैंड यानी तार होते हैं उनकी संख्या इकसठ होती है, जिसमें 54 एल्यूमिनियम के होते हैं और इन एल्यूमिनियम के स्ट्रैंड का हर एक का जो डाया होता है वो 3.53 mm का होता है। और इस conductor को मजबूती देने के लिए इसके अंदर जो गैल्वेनाइज्ड स्टील के स्ट्रैंड यूज किए जाते हैं उनकी संख्या सात होती है, जिनमें से हर एक का डायामीटर 3.53 mm का होता है। ट्विन मूस ACSR conductor की जो करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है वो पैंसठ डिग्री सेल्सियस पे छह सौ सड़सठ एम्पियर की होती है और ट्विन मूस ACSR conductor का जो ब्रेकिंग लोड कैपेसिटी होती है वो लगभग एक सौ उनसठ से 160 किलो न्यूटन की होती है। अब देखते हैं सात सौ पैंसठ केवी की लाइन को। अगर बात की जाए सात सौ पैंसठ केवी की, तो जो सात सौ पैंसठ केवी की transmission लाइनें होती हैं इनमें भी ट्विन मूस conductor का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन फर्क यहाँ पे ये होता है कि यहाँ पे इस conductor को बंच या बंडल में इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, मूस conductor को चार या फिर आठ के बंच या बंडल में लगाया जाता है और फिर इसको सात सौ पैंसठ केवी की लाइन पे इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आप transmission line को किस तरह से पहचान सकते हैं, किसी भी transmission line को देख के कैसे बता सकते हैं कि इसकी रेटिंग क्या है, तो इसके लिए आप हमारी राइट वाली Video देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि स्विच गियर क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं और इनका उपयोग कहाँ किया जाता है, तो इसके लिए आप हमारी लेफ्ट वाली Video देख सकते हैं।